तो वहां से आपको क्या होगा, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी लॉ की, और जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग होगी वही आपके लिए काफी होने वाला है। ठीक है, वर्ल्ड में चल रही हो या अपनी खुद की कंट्री में चल रही हो, जानना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Adda247 CLAT के ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं आपकी लॉ मेंटर डिम्पल पारिक और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एवरीथिंग अबाउट CLAT 2026, कब होने वाला है exam, कब आएगी एप्लीकेशन एटसेट्रा। तो चलिए let's not waste our time and let's get started. But उसके पहले मैं आपको बता दूं, because month and चल रहा है तो Adda247 आपके लिए लेकर आया है the 3x पंच, जहां आपको मिलने वाला है flat 40% off on all law products, 2x validity on law Mahapack and it is the biggest price drop ever. तो आप किसका इंतजार कर रहे हैं? जल्दी से जाइए Adda247 के एप्लीकेशन पर या फिर वेबसाइट पर, मेरा कोड DIM80 use करिए टू अवेल मैक्सिमम डिस्काउंट। अगर आप मेरा कोड DIM80 use करते हैं तो आपको मुझसे पर्सनल मेंटोरशिप और गाइडेंस मिलने वाली है। So I hope this is clear. तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज के इस सेशन के साथ। सबसे पहले हम ये जानते हैं what is CLAT. CLAT क्या है? So CLAT stands for common law admission test. ये जो exam है वो एक नेशनल लेवल का exam है जिससे आपको नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज में, जो कि प्रीमियर लॉ कॉलेजेस हैं इंडिया के, उसमें एडमिशन मिलने वाला है। ठीक है, बहुत सारे अभी की अगर हम बात करें तो 26 नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज जो है वो इंडिया में है, और सिर्फ और सिर्फ एक ऐसा NLU है, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी है, जो CLAT के स्कोर के बेसिस पर एडमिशन नहीं लेता है, वो है NLU Delhi. Because इनका अपना लॉ एंट्रेंस exam होता है, that is all India law entrance test. So I hope this is clear. CLAT का जो exam है उसे कंडक्ट करवाता है consortium of national law universities. इनकी ऑफिशियल वेबसाइट भी इसी नाम से है, consortium of national law universities. आपको कोई भी अगर डाउट हो तो आप इस वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। नाउ रही बात नाम की, कि हम लोग जो अगले साल exam देने वाले हैं, तो अगले साल तो 2025 है, 2025 है, तो हमारा जो exam है उसका नाम CLAT 2026 क्यों है? Because जो आपका exam है वो दिसंबर 2025 में कंडक्ट होगा, लेकिन आपको जो एडमिशन मिलने वाला है वो आपको 2026 में मिलेगा। यानी कि ये वीडियो उन बच्चों के लिए भी हेल्पफुल है जो इस साल 11th में है और अगले साल देने वाले हैं CLAT 2026। So I hope this till here is clear. अब हम जल्दी से चलते हैं Exam Pattern पे। तो देखिए यहाँ पर आपका जो CLAT का exam है वो पैसेज बेस्ड होने वाला है। यहाँ पर यानी कि आपको 450 वर्ड्स के पैसेजेस मिलेंगे, उसके बाद आपको मिलने वाले हैं MCQs। ठीक है, तो आपको पैसेजेस को पढ़ना है, फैक्ट्स को पढ़ना है और फिर उसके बाद आपको आपका सही आंसर जो है उसे चूज करना है। यहाँ exam में आपको मिलने वाले हैं टोटल 120 क्वेश्चंस, जिसको आपको सॉल्व करना होगा 120 मिनट्स में। I hope this is clear. उसके बाद जब भी आप कोई करेक्ट आंसर देंगे, करेक्ट आंसर देंगे तो उसके लिए आपको मिलेगा +1। अगर आप कोई गलत आंसर मार्क करते हैं तो उसके लिए आपको मिलने वाला है -0.25। अब बच्चों का ये सवाल होता है कि मैम अगर हम लोगों ने अटेम्प्ट किया ही नहीं तो अगर आप कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट ही नहीं करते हो तो वहां पर आपकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग जो है वो नहीं होने वाली है। So I hope this is also clear. उसके बाद जो आपका एग्ज़ाम है उसमें आपको हमेशा कहा जाता है कि आपको लीगल रीजनिंग पढ़नी है, तो बच्चे कई बार डर जाते हैं कि लॉ हम तो अभी 12th में है, 11th में है, हम कैसे पढ़ेंगे लॉ के बारे में। तो मैं आपको बता दूं कि जो आपका लॉ का सेक्शन है, लीगल रीजनिंग का सेक्शन है, वहाँ पर आपको कभी भी प्रायर नॉलेज ऑफ लॉ की ज़रूरत नहीं है। आपको हम जैसे कि मैं आपको लीगल रीजनिंग पढ़ाती हूँ तो आप आ सकते हैं हमारे बैचेस में एनरोल कर सकते हैं, हमारे यूट्यूब पर फ्री क्लासेस होती है, आप उन्हें भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो वहाँ से आपको क्या होगा, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी लॉ की, और जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग होगी वही आपके लिए काफ़ी होने वाला है। आपको इन डेप्थ किसी भी लॉ के बारे में जानना ज़रूरी नहीं है in order to sit for CLAT 2026। I hope that is clear. Plus आपके जितने भी आंसर्स होंगे ना, आपको जो भी पैसेज मिलने वाला है उसी में आपके आंसर्स छुपे होंगे, इसलिए डरने वाली कोई भी बात नहीं है। अगर आप अभी से लग जाते हैं तो डेफिनेटली अगले साल जब आप एग्जाम देने बैठेंगे तब आपका एग्जाम ज़रूर से क्लियर हो जाएगा। अब आ जाते हैं जल्दी से हम Syllabus पे। तो यहाँ पर आपको कुल मिलाकर 5 सेक्शंस पूछे जाते हैं। वन is legal reasoning जो कि मैं पढ़ाती हूँ, logical reasoning, quantitative techniques, English और current affairs including general awareness. तो देखो यहाँ पर जो इंग्लिश है ये हम ऑलरेडी जो हमारा एग्जाम होता है नॉर्मल 10th में 11th में, तो वहाँ पर हमें जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशंस मिलते हैं इंग्लिश के एग्जाम में सिमिलर काइंड ऑफ मिलने वाले हैं, बट हाँ थोड़ा सा जो डिफिकल्टी लेवल है वो हाई होने वाला है। तो डरने वाली कोई बात नहीं है because इस सब्जेक्ट से हम लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, इस सब्जेक्ट को हम पढ़ चुके हैं। रही बात क्वांटिटेटिव टेक्निक्स की, तो यहाँ पर जो आपके 10th तक की नॉलेज है वही आपके लिए सफिशिएंट होने वाली है। लीगल रीजनिंग I know थोड़ी सी दिक्कत होगी, लेकिन यस उसी के लिए मैं हूँ आपको गाइड करने के लिए, ठीक है। And similarly the thing is with logical reasoning and current affairs तो ऐसी चीज़ है कि मेरे हिसाब से कोई भी इंसान जो इस दुनिया में रहता है उसे जो करंटली इस अभी जो सिचुएशन चल रही है, ठीक है, वर्ल्ड में चल रही हो या अपनी खुद की कंट्री में चल रही हो, जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो जीके जनरल अवेयरनेस आपने पढ़ी ही होगी और जो करंट अफेयर्स है वो आपको उसके साथ वाकिफ होना पड़ेगा टू गिव CLAT. अब हम आते हैं जल्दी से Eligibility क्राइटेरिया पे, वो क्या होने वाली है। सो देखो, अगर हो सकता है कि आप अगले साल 12th में हो तो आपके मन में ये डाउट आए कि मैं अगर 2025 में 12th में हूँ तो क्या मैं CLAT 2026 दे सकता हूँ? तो डेफिनेटली आप दे सकते हो। बस जब आपका एडमिशन होगा आपको ये प्रूव करना होगा कि आप पास कर चुके हैं 12th के एग्जाम को, यानी कि आपका रिजल्ट तब तक आ जाना चाहिए। सो यहाँ पर Eligibility क्या है, कोई भी अपर एज लिमिट नहीं है।
इसका मतलब क्या है कि अगर आपकी एज 35 है, अगर आपकी एज 40 भी है, तब भी आप CLAT का एग्जाम दे सकते हो, कोई भी एज लिमिट यहाँ पर प्रोवाइडेड नहीं है। बट येस, मिनिमम परसेंटेज अगर आप जनरल कैटेगरी OBC से हैं तो 45% मार्क्स आपको चाहिए 12th में, और अगर आप SC ST PWD से हैं तो आपको 40% मार्क्स चाहिए ही होंगे, ठीक है। I hope this is clear, because बहुत सारे बच्चे हैं उनको लोग सजेस्ट करते हैं कि अगर आप 12th में हैं तो आप एक काम करिए, अपनी 12th की पढ़ाई को छोड़ दीजिए, सिर्फ और सिर्फ CLAT पे फोकस करिए। बट मैं आपको ये सजेशन कभी नहीं दूंगी, because CLAT के साथ साथ आपके 12th में मार्क्स आना भी उतने ही इंपॉर्टेंट है। एंड ट्रस्ट मी, 45% मार्क्स या फिर 40% मार्क्स जो है वो सिर्फ एक क्राइटेरिया है, ठीक है। अगर आप आगे एकेडमिक्स में जाते हैं या किसी भी अच्छे फील्ड में जाते हैं तो आपके ये मार्क्स जो है वो भी देखे जाएंगे। तो आप अपनी 12th की पढ़ाई के साथ कॉम्प्रोमाइज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे, ठीक है। इस बात का सभी लोग ध्यान रखेंगे। Now let's see subject wise weightage. Subject wise weightage कितनी होने वाली है। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं कि लीगल रीजनिंग और current affairs including general awareness जो है उस चीज में आपके सबसे ज्यादा जो है वेटेज है, because 50% जो आपका पेपर है वो इन दोनों सब्जेक्ट्स पर ही आने वाला है। उसके बाद आ जाता है लॉजिकल रीजनिंग एंड इंग्लिश जो 20-20% ईच होने वाला है, और सबसे कम जो क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं क्वांटिटेटिव टेक्निक्स से। I hope that is clear. और अब आप सभी के जहन में एक क्वेश्चन जरूर होगा कि कब होने वाला है एग्जाम या फिर कब आएंगे फॉर्म। तो मैं आपको बता दूं कि इस साल भी फॉर्म आए थे 15 जुलाई से। 15 जुलाई से फॉर्म्स फिल होना स्टार्ट हो गए थे और 15 अक्टूबर तक फिल होने वाले हैं। तो अगर हम अनुमान लेकर चलें तो इसका मतलब यही है कि जुलाई 2025 में CLAT 2026 के फॉर्म्स आ जाएंगे और आपका एग्जाम जो है वो दिसंबर फर्स्ट वीक में कंडक्ट करवा दिया जाएगा। सो I hope आज जब आपने इस वीडियो को देखा तो आपके जितने भी डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे। स्टिल अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप क्या कर सकते हैं, ये मेरी मेल आईडी है dimple.parekh@adda247.com। आप यहाँ पर मुझे मेल ड्रॉप कर सकते हैं, I will definitely reply. And thank you so much for watching. अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे और वीडियो को जितना हो सके लाइक, शेयर और कॉमेंट करेंगे। Thank you so much for watching.